Smt Meenakshi Lekhi ji.
धन्यवाद डिप्टी स्पीकर महोदय। आपने, आप इस कुर्सी पर बैठे हैं, एक बहुत ही अच्छा कोइंसिडेंस है क्योंकि आप मेडिकल डॉक्टर हैं और इस बात को अच्छी तरह समझते हैं कि ऑटो इम्यून डिसऑर्डर भारत में बढ़ रहे हैं और कहीं ना कहीं उसका कारण ग्लूटेन रिलेटेड खाना भी है। अभी जो मंत्री महोदय के संज्ञान में ये लाना चाहती हूँ कि बाजरा, रागी और जवार ऐसे जो अनाज हैं, जो जिसको हम मोटा अनाज कहते हैं साधारण भाषा में, वो ग्लूटेन फ्री है। लेकिन जो साइंटिस्ट हैं वो अपना साइंस का प्रयोग उपयोग करते रहते हैं और गूंथने की दृष्टि से इनको गूंथना मुश्किल होता है तो वो इसमें भी ग्लूटेन डाल रहे हैं। तो क्या माननीय मंत्री महोदय जी इसका संज्ञान लेकर कुछ इस तरीके का नियम लाएंगे कि जो वैज्ञानिक खोज और बाकी चीज़ें चल रही हैं तो उसमें जो सीरियल है उसका नेचर तब्दील ना हो, इसको इसके ऊपर कुछ प्रयास किया जाए?
मंत्री जी।
माननीय अध्यक्ष जी, माननीय सदस्य हमारे अच्छे अधिवक्ता के रूप में बहुत ही अपनी ख्याति प्रस्थापित कर चुके हैं। उन्होंने किसानों को और कृषि जगत को और ख़ास करके न्यूट्रिशन को हल करने की दिशा में हम क्या कर रहे हैं और उसमें उन्होंने मिलेट का जिक्र किया। मैं आपके माध्यम से आप सभी के संज्ञान में लाना चाहूँगा कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने एक वेबिनार में हमारे जाफराबाद के सियालकोट के बाजरे का जिक्र किया और उन्होंने कहा कि ये बाजरा जो सियालकोट का है उसमें क्या ऐसी गुणवत्ता है कि लोग अपने आप उसको खाना पसंद करते हैं और उसका बाजरा का जो रोटला बनता है बहुत स्वादिष्ट होता है। हमने उस बाजरा का वहाँ से नमूना मंगाकर आईसीआर में उसको उसको संशोधन करने के लिए बोला। आईसीआर ने उस बाजरे का संशोधन करके प्रस्तावित किया। हमारे देश में जितने भी मिलेट्स बाजरा की जो भी जातियां अभी तक की उपलब्ध हैं उनमें से सबसे ज़्यादा आयरन और सबसे ज़्यादा न्यूट्रिशन वैल्यू उस बाजरे में है, ऐसा प्रस्थापित हो गया और उसको हमने प्रस्ताव गैजेट कराने के लिए भी सूचना दे दिया है। मैं आपके माध्यम से सारे देश को बताना चाहता हूं कि हमारे प्रधानमंत्री जी के इनिशिएटिव से ये मिलेट्स डे को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाने का 2022 के साल को मनाने का निर्णय ले लिया गया है। हमारे ही देश में नहीं, पूरी दुनिया में इस मिलेट्स के महत्व को उजागर करने का ये सबसे बड़ा उपक्रम ये 22 के साल में हम करने जा रहे हैं और उसी मिलेट्स में गुणवत्तापूर्ण सीड्स का संशोधन करके जिसकी आवश्यकता है लोह की और जिस जिस तत्वों की, उस सारे न्यूट्रिशन को सीड में मिलाकर उस प्रकार के सीड के डेवलपमेंट के काम में भी आईसीआर बहुत लगा हुआ है और कई प्रजातियां उसमें हमने संशोधित कर भी दिया है।